Good morning students, how are you all? बच्चों कैसे हो सब? चलो आज हम हिंदी सब्जेक्ट के अंदर चैप्टर संयुक्ताक्षर व्यंजन और द्वित्व व्यंजन को सीखेंगे। संयुक्ताक्षर व्यंजन बच्चों आपके लिए ये नया जानने को आया। बहुत सारी मात्राएं आपने सीख ली है ना? तो आज हम क्या सीखने वाले हैं? संयुक्ताक्षर व्यंजन। बच्चों दो व्यंजन मिलकर एक नया रूप में आ जाते हैं, ऐसे व्यंजनों को संयुक्ताक्षर व्यंजन कहते हैं। जैसे क्ष, त्र, ज्ञ और स्र। वापस एक बार दोहराएं। दो व्यंजन मिलकर एक नए रूप में आ जाते हैं, उन्हें हम संयुक्ताक्षर व्यंजन कहते हैं। जिसके अंदर संयुक्ताक्षर व्यंजन कौन-कौन से हैं? तो पहला है क्ष, क्ष, दूसरा है त्र, त्र, तीसरा है ज्ञ, ज्ञ और चौथा है स्र। ओके बच्चों, आपको ये तो समझ में आ गए कि ये चार जो व्यंजन है वो संयुक्ताक्षर व्यंजन है। लेकिन जब एक व्यंजन बनता है तो उसके अंदर कौन-कौन से दो व्यंजन जुड़े होते हैं, ये भी सीखना पड़ेगा ना, तभी हमें पता चलेगा कि संयुक्ताक्षर व्यंजन कैसे बना है। चलो तो सबसे पहले हम क्ष, क्ष को हम पढ़ेंगे। तो देखो बच्चों, नीचे आपको किसका चित्र दिख रहा है? बोलो बोलो, पक्षी का, है ना? पक्षी का चित्र है बच्चों। तो उसके अंदर क्ष व्यंजन है। तो ये क्ष व्यंजन किन किन दो व्यंजनों से बना है? तो उसके अंदर क प्लस श, क प्लस श और क्ष बन गया। जब पक्षी शब्द लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे? प प्लस क प्लस श प्लस ई की मात्रा। लेकिन हम तो संयुक्ताक्षर व्यंजन पढ़ रहे हैं तो क और श जुड़ के क्या बन जाता है? क्ष बन जाता है। इसीलिए जब हम शब्द लिखेंगे तो बनेगा पक्षी। पक्षी पक्षी यानी बर्ड, पंछी, जैसे चिड़िया है, तोता है, मोर है, ये सारे पक्षी है। ओके, अब दूसरा चित्र। बच्चों, इस दूसरे चित्र के अंदर ज्ञ, हम क्या पढ़ेंगे? ज्ञ। तो ज्ञ में कौन कौन से व्यंजन जुड़े हुए हैं देखो तो जरा। द प्लस न प्लस य बन गया ज्ञ। और ज्ञ किसमें यूज होता है? तो जब ऋषि मुनि देवताओं को प्रसन्न करने के लिए क्या करते थे? यज्ञ करते थे, हवन करते थे, है ना? तो यज्ञ के अंदर ज्ञ संयुक्ताक्षर व्यंजन है। जब यज्ञ लिखेंगे तो कैसे लिखा जाएगा? य प्लस द, द को हलन लगा है, प्लस न, न के नीचे भी हलन है, प्लस य, यानी द, न और य जुड़ के ज्ञ हुआ। तो हमें सिर्फ ज्ञ लिखना है, तो क्या करेंगे? यज्ञ लिखेंगे, यज्ञ। ओके, समझ में आ रहा है ना बच्चों? संयुक्ताक्षर व्यंजन क्ष और ज्ञ हमने पढ़े। ओके, नीचे अब कौन सा है? पत्र। पत्र तो उसके अंदर संयुक्ताक्षर व्यंजन है त्र। त्र जो बना तो त प्लस र से बना हुआ है, दो व्यंजन है, त और र को मिला के है व्यंजन बन गया, वो है त्र। जब पत्र लिखेंगे तो प प्लस त प्लस र, और त और य को मिला के हमने कौन सा व्यंजन संयुक्ताक्षर देखा? तो वो है त्र। तो प त्र, उच्चारण कैसे करना है? पत्र। उसके बाद स्र।
संयुक्ताक्षर व्यंजन है स्र। स्र से बना शब्द श्रमिक। अब स्र कैसे बना है? कौन से दो व्यंजन लगे हैं जिससे एक बन गया? तो उसके अंदर स प्लस र जुड़ा है, इसीलिए स्र बना। जब श्रमिक लिखेंगे तो पहले हमें स्र लिखना है। अगर उसको हम वर्ण विभाजन करके लिखते हैं तो स प्लस र प्लस ई की मात्रा प्लस म प्लस क। लेकिन हमें स और र को मिला मिला के एक ही व्यंजन मिला, वो कौन सा? संयुक्ताक्षर व्यंजन स्र, यानी श्रमिक। श्रमिक यानी बच्ची, बच्चे जो काम करते हैं ना, जो मजदूरी करते हैं, उनको हम श्रमिक कहते हैं। मेहनत करने वालों को श्रमिक कहा जाता है। चलो आओ अब हम दोहराते हैं बहुत सारे शब्दों को जो संयुक्ताक्षर व्यंजन से बने हैं। आपकी फिंगर भी वो शब्दों के ऊपर होनी चाहिए। मेरे साथ साथ आप सारे शब्दों का उच्चारण करो। साक्षी, ज्ञानी, मित्र, आश्रम, शिक्षा, आज्ञा, शत्रु, परिश्रम। ओके, वापस एक बार दोहराए। साक्षी, ज्ञानी, मित्र, आश्रम, शिक्षा, आज्ञा, शत्रु, परिश्रम। आप सब भी घर पे ये सारे शब्दों का पठन करना। चलो बच्चों, ये है एक्सरसाइज जो आपको होमवर्क के अंदर करनी है, जिसमें त्र है तो त्र से बने शब्द लिखना है, जैसे शत्रु, स्र से बना शब्द लिखना है तो श्राप, क्ष से शब्द बनाने हैं तो क्षण, और ज्ञ से बनाना है शब्द ज्ञान। ओके बच्चों, नीचे जो चित्र दिया गया है ना, वो वो चित्र को पहचान के आपको उसके नाम लिखने हैं। तो पहला है पक्षी, दूसरा है यज्ञ, तीसरा चित्र है पत्र, और चौथा है बोलो बोलो श्रमिक।
चलो, आप लोगों ने संयुक्ताक्षर व्यंजन तो सीख लिया। बच्चों, हमारे हिंदी भाषा के अंदर बहुत सारे द्वित्व व्यंजन भी आए हुए हैं। द्वित्व व्यंजन यानी दो समान व्यंजन जब एक साथ आए तो पहला वर्ण भिन्न रूप में लिखा जाता है, यानी उसको कट करके लिखते हैं। तो ऐसे सारे शब्दों को हम द्वित्व व्यंजन के देखेंगे। द्वितीय व्यंजनों के उदाहरण हम इस प्रकार से देखेंगे। चलो, यहाँ पे क्या है बच्चों कि एक ही व्यंजन है जो दो बार जुड़ा हुआ होता है। मतलब जब आप उच्चारण करोगे तो क और क को जब मिलाओगे तो का होता है। तो इस प्रकार से द्वित्व व्यंजन के अंदर एक ही व्यंजन दो बार मिलता है और उसके उच्चारण किस भांति होती है वो हम आज सीखेंगे। पहला है क प्लस क, क आधा है और दूसरे क से जुड़ा हुआ है, तो उससे बना शब्द है मक्का। दूसरा शब्द ग प्लस ग, पहला ग आधा दूसरे ग से जुड़ा हुआ, उससे बना शब्द फुग्गा। च प्लस च, च आधा च से जुड़ा हुआ, पूरा शब्द बनाएंगे सच्चा। ट प्लस ट यानी दो ट मिला के हम उच्चारण करेंगे शब्द में मिट्टी। त प्लस त यानी दो त जुड़े हुए हैं तो उससे बना शब्द है कुत्ता। प प्लस प, दो प प है, दोनों व्यंजन जुड़े हुए हैं, उससे बना शब्द है चंपल। म प्लस म यानी दो म जुड़े हुए हैं तो उससे बना शब्द है चम्मच। ल प्लस ल और इससे बना शब्द है बिल्ली। बच्चों समझ में आया? जब संयुक्ताक्षर व्यंजन हम मिलाते थे ना तो उसमें दो व्यंजन अलग अलग होते थे, लेकिन जब द्वित्व व्यंजन आता है ना तो एक ही व्यंजन क के साथ क ही जुड़ा है, ग के साथ ग ही जुड़ा है, मतलब एक ही व्यंजन दो बार आते हैं। पहला आधा होता है और दूसरे के साथ जुड़ा होता है। तो उससे बने शब्द हम वापस एक बार पढ़ ले। पहला शब्द है मक्का, फुग्गा, सच्चा, मिट्टी, कुत्ता, चप्पल, चम्मच, बिल्ली। ओके, समझ में आया द्वित्व व्यंजन बच्चों? आपको एक्सरसाइज में क्या करना है? दिए गए चित्रों के नाम लिखने हैं। पहला चित्र है मक्का, दूसरा चित्र बच्चा है, तीसरा है कुत्ता, चौथा फुग्गा, पांचवा है सिक्का और छठा है रस्सा। नीचे फिलिंग द ब्लैंक्स दी गई है। तो उसके अंदर आपको क्या करना है? सही जो आंसर है उसको चूज करना है आपको। उसको लेके आपको ब्लैंक के अंदर रखनी है। पैर की मिट्टी और मट्टी, तो पैर की मिट्टी साफ करो। पापा मुझे गुड्डा चाहिए, वह पिल्ला डर गया। यह धब्बा कहाँ से लगा लाया। ओके, तो ये एक्सरसाइज आपको टेक्स्ट बुक के अंदर करनी है और जो शब्द मैं लिखने लिखने के लिए दे रही हूँ वो शब्द आपको नोटबुक के अंदर करना है। ओके बच्चों, आपको समझ में आ गया ना संयुक्ताक्षर व्यंजन और द्वित्व व्यंजन। Thank you for watching. Stay home, stay safe.